हाय दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे IndusInd Bank Ltd की, जिसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हुए दिखाई दिए। आज इसका रिजल्ट का दिन था और लगभग 49% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की जो अगर कंपेयर करें तो दिसंबर लास्ट क्वार्टर से और इस क्वार्टर के बीच के अंदर जो कंपैरिजन चलता है, हमेशा रिजल्ट इस तरह से आते हैं, तो लगभग 49% तक की ग्रोथ आती हुई नज़र आ रही है। और ओवरऑल अगर बात करें तो लगभग बारह सौ इकतालीस परसेंट, बारह तो बारह सौ इकतालीस करोड़ रुपीस का जो नेट प्रॉफिट बनता हुआ दिख रहा है। तो उसकी खबर मैं बाद में आपको बताऊंगा, लेकिन मैं पहले आपको अच्छी तरीके से ये बता दूं कि जो बारह सौ इकतालीस रुपये का जो नेट प्रॉफिट बना है उसके बीच में अगर ओवरऑल इसके चार्ट को देखा जाए, चार्ट पैटर्न क्या कहता है, क्या इसके अंदर एक अच्छा खासा एंट्री का मौका बनता हुआ दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, आप चार्ट पैटर्न को देख लीजिए, कहाँ पर शेयर मिल रहा है और कितनी इसके अंदर उम्मीद बनाई जा सकती है, प्लस इसके जो फाइनेंशियल रिजल्ट आ रहे हैं उसको इसके साथ मैच कर दीजिए, तो आप डेफिनेटली इसके अंदर राइडिंग का एक अच्छा खासा तरीका या अच्छा खासा मौका देख सकते हो। तो मैं पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बारह सौ इकतालीस रुपये का नेट प्रॉफिट बनता हुआ दिखाई दिया है और ईयर ऑन ईयर अगर दिसंबर को दिसंबर से कंपेयर करते हैं तो लगभग 49% तक की ग्रोथ आती हुई दिखाई दे रही है। अब मैं आपको चार्ट के ऊपर लेके चलता हूं, जहां पर आप आराम से देख सकते हैं किस तरह से इस चार्ट को आप देखेंगे ऑन एन एवरेज के हिसाब से भी और ईयरली हिसाब से भी। तो यहाँ पर एक अच्छी खासी मजबूती बनती हुई दिखाई दे रही है और काफ़ी अच्छे राइड के बाद इसके अंदर एक अच्छी खासी गिरावट बनी और उसके बाद यहाँ से आप देखेंगे एक करेक्शन मोड आता हुआ बनता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पर एक अच्छी खासी, मैं एक बार इसको पेन को चेंज कर लेता हूँ जिससे आपको ये समझ आएगा कि किस तरह से ग्रोथ इसके अंदर दिखाई देती हुई दिख रही है। और अगर यहाँ पर ऑन एन एवरेज की बात करें तो ये यहाँ से ऐसे बनता हुआ दिखा है और फिर यहाँ से एक बार गिरने के बाद ये इस तरह से इस तरह से इसका जो पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। तो अगर मैं इसको कंपेयर करने की कोशिश करूं तो इसने अगर अप्रैल लास्ट की अगर कंपेयर करते हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी प्राइस ऊपर है हज़ार रुपये का, और यहाँ पर अगर इसको कंपेयर करते जो इसका लो दिखाई देने की कोशिश कर रहा है आठ सौ पैंतीस रुपये, और इसका जो हाई बनता हुआ यहाँ दिखाई दे रहा है लगभग बारह सौ तीस रुपये का हाई बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उससे ये शेयर आपको इस जगह पर भी आप देख सकते हैं आठ, आठ सौ छियालीस रुपये का, और यहाँ पर भी एकदम इक्कीस जनवरी को आप देख सकते हैं आठ, आठ सौ चौवन रुपये का, और अब ये आठ, नौ सौ तीन रुपये का जो आज का करंट प्राइस आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप एक अच्छी खासी बूम बनती हुई शेयर के अंदर देख रहे हैं, वो इस तरह से बनती हुई दिख रही है अगर एक महीने के पैटर्न को देखा जाए तो। ओवरऑल भी पैटर्न को देखा जाता है तो यहाँ से जो आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से इसके अंदर एक अच्छा खासा बूम बनने की कोशिश की जा रही है, तो वो एक बार जब ये पूरी तरीके से उठ जाएगा तभी हम समझ सकते हैं कि हाँ इसके अंदर है बूम या नहीं है। लेकिन अगर इसको रिजल्ट के साथ कंपेयर करते हैं, क्योंकि बारह सौ इकतालीस रुपये करोड़ रुपीस का इसको जो प्रॉफिट हुआ है उससे ये उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले क्वार्टर्स में ये काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है। ठीक है जी, तो ये तो रही चार्ट की बात। और अगर इसके ओवरऑल पीछे के भी हिस्ट्री को अगर देखते हैं तो यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करूँगा किस तरह से इसके चार्ट के अंदर अच्छी खासी बूम बनी हुई है। और यहाँ पर आप देखेंगे किस तरह से इसने एक अच्छा खासा जो देखेंगे कि चार्ट आपको अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। और लगभग दो हज़ार रुपये इसका यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इसने यहाँ दो हज़ार रुपये का हाई बनाया है। और यहाँ से देखेंगे जब मार्केट करेक्ट हुई थी तो लगभग तीन सौ चौंतीस रुपये का इसका लो था और वहाँ तीन सौ चौंतीस से इसने लगभग बारह सौ रुपये का हाई बनाया और बारह सौ हाई के बाद ये दोबारा से आपको नौ सौ रुपये के करीब रेंज में मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ किस तरह से ये यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग आपको एकदम सेम चीज़ जो मैं बोल रहा हूँ, ये देखिए दो हज़ार रुपये का इसका हाई था और यहाँ से अगर नीचे की तरफ इसको कंपेयर करते हैं लगभग तीन सौ सवा तीन सौ रुपये का ये देखिए इसका लो है, जो 2020 के अंदर तीन अप्रैल की बात है जब मार्केट आपको करेक्ट हुई थी उसकी कोरोना की वजह से। एंड then उसके बाद इसके अंदर एक अच्छा खासा हाई बना था 2021 के अंदर बाईस अक्टूबर को लगभग बारह सौ रुपये का इसका हाई था और वहाँ से लगभग अक्टूबर से भी अगर कंपेयर करें तो आप देखेंगे लगभग तीन सौ रुपये टूटता हुआ नज़र आ रहा है। और ऑन एन एवरेज इसकी बात करें तो लगभग ये आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये तक गया था और वहाँ से ये दोबारा से इसके अंदर अब एक करेक्शन मोड आता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि फाइनेंशियल रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं तो मैंने इसको एक बार बोनस पिक के अंदर इस कैटेगरी में डाला है ताकि आप अच्छी तरीके से इसके बारे में स्टडी कर सको। और मेरी बोनस पिक की जो वीडियो होती है वो थोड़ी सी लंबी होती है, जिसके अंदर मैं आपको ये बता सकता हूँ कि काफ़ी अच्छी तरीके से स्टडी करके कि हाँ इस शेयर के अंदर काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल बनता हुआ दिखाई दे रहा। तो यहाँ तक तो हो गई है चार्ट की बात। अब मैं आपको इसके फाइनेंशियली रिजल्ट बता देता हूँ किस तरह से इसके रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये यहाँ पर इसके जो रेवेन्यू है उसको कंपेयर करके दिखाया गया, तो यहाँ पर मैं पहले रेवेन्यू की बात कर देता हूँ जिसके अंदर आप आराम से देख सकती हैं कि जो रेवेन्यू है वो लगभग यहाँ पर आप देखेंगे बत्तीस पॉइंट टू फाइव परसेंट की ग्रोथ दिखाता हुआ दिख रहा है। नेट इनकम भी लगभग बहत्तर पॉइंट नाइन फोर परसेंट तक की ग्रोथ कर रही है और अर्निंग पर शेयर में भी आप देख सकते हैं fifty nine point fifty nine percent तक की ग्रोथ दिखा दे रहा है और इसके अंदर नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी लगभग थर्टी परसेंट तक की ग्रोथ आती हुई दिखाई दे रही है। तो आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं शेयर के अंदर मजबूती बरकरार है, कोई घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बैंकिंग शेयर आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देते हुए दिखाई दे रहे हैं और एक फरवरी के बाद आपको ये काफ़ी अच्छी तरीके से मजबूती के साथ ये पूरा क्लियर हो जाएगा कि जो बैंकिंग सेक्टर की दिशा और दशा है वो किस तरफ जाने वाली है, जैसे ही आपके हमारा बजट आता है। तो तो ये टोटल ओवरऑल इसकी बात हो गई। और अगर इसके क्वार्टरली वाइज कंपेयर करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि ये इसके रिजल्ट आने वाले थे तो यहाँ पर ये शेड्यूल है उसी हिसाब से तो इसके रिजल्ट आ गए हैं लगभग, जैसे मैंने बताया कि बारह सौ इकतालीस करोड़ रुपये इसका इनको प्रॉफिट हुआ है और फोर्टी नाइन परसेंट तक की ईयर ऑन ईयर इसकी ग्रोथ दिखाई देती हुई नज़र आ रही है। तो यहाँ पर आप जो अब जो मोटी बात है कि अगर 2021 को दो हज़ार थर्ड क्वार्टर का फोर्थ क्वार्टर को अगर आप देखते हैं तो यहाँ earning per share beaten by twenty one percent और मिस हुआ है दो फोर्थ क्वार्टर के अंदर, और फिर फर्स्ट क्वार्टर के 2022 के अंदर इसने सेवन परसेंट ऊपर किया है और 2022 के थर्ड सेकंड क्वार्टर के अंदर माइनस एक परसेंट से थोड़ा सा बीट हुआ है। लेकिन आप इसको देखते हैं जब आपको यहाँ पर दिखाई देता हो कि काफ़ी अच्छे रिजल्ट जो रिटर्न आते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो वो आप देख सकते हैं किस तरह से आपको यहाँ पर अच्छे रिटर्न आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आप ये आराम से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी मजबूती बनती हुई दिखाई देगी आने वाले टाइम में भी, और काफ़ी अच्छे रिटर्न भी आपको जनरेट करता हुआ दिखाई देगा ये शेयर। किस तरह से इसके अंदर रिजल्ट आए हैं तो यहाँ पर आप IndusInd Bank Ltd के क्वार्टर थ्री रिजल्ट को देख सकती हैं। Lender locks 49% year on year jump in the profit and the 1241 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप अच्छी तरीके से खबर आती हुई दिख सकते हैं कि किस तरह से the total income for the quarter under review came at the नौ हज़ार छः सौ इकतालीस करोड़, a rise of the eight percent year on year और फ्रॉम आठ हज़ार आठ सौ सत्तासी करोड़ जो लगभग प्रीवियस ईयर के हिसाब से अगर इनको कंपेयर किया जाता है तो, तो उसी कंपैरिजन के हिसाब से आपको 1200 Saturday report as consolidated net profit of the 1241 करोड़ for the quarter ended December जो इस तरह से यहाँ पर दिखाया और forty nine percent point four nine percent की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ आती हुई इस शेयर के अंदर दिखाई दे रही है। और इस तरह से आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे आठ सौ तीस रुपये के प्राइस के बाद ये काफ़ी अच्छे इसके अंदर एक अच्छी खासी रैली बनती हुई दिखाई दे रही है। तो साढ़े आठ सौ, आठ सौ रुपये का भी थोड़ी सी करेक्शन के अंदर था इसका प्राइस और वहाँ से काफ़ी अच्छी ग्रोथ मारता हुआ लगभग नौ सौ तीन रुपये पर ये बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी मजबूती आती हुई दिखाई दे रही है। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो IndusInd बैंक ने प्रीवियसली भी काफ़ी अच्छे दो हज़ार रुपये का इसका जो इसका हाई है उसको डेफिनेटली चेस करने की कोशिश करेगा, क्योंकि जिस हिसाब से इसके रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे हैं तो आने वाले टाइम में आपको एक अच्छी खासी रैली इस शेयर के अंदर आती हुई दिखाई देगी। उसका रीजन है कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस आती हुई दिखाई दे रही है शेयर के अंदर, और जैसे जैसे क्वार्टरली वाइज इसके नतीजे अच्छे आते जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि शेयर के अंदर एक अच्छी खासी रैली, प्रॉफिट और शेयर होल्डर के लिए अच्छी खबर आती हुई दिखाई देगी। तो डेफिनेटली आप IndusInd बैंक के ऊपर आराम से विश्वास कर सकते हैं और कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी रिसर्च जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हर जगह एक ही चीज़ होती है, आपका पैसा है तो अपनी रिसर्च ज़रूरी है।